हाय फ्रेंड, आप कैसे हैं? फ्रेंड, आज के video में ताकत को बढ़ाने के लिए, Weakness को दूर करने के लिए, चेहरे पर निखार लाने के लिए best multivitamin medicine new A to Z gold capsule के विषय पर जानकारी। फ्रेंड, इस केप्सूल को कौन सी कंपनी बनाती है, इस केप्सूल में कौन से कंटेंट्स मिले हुए होते हैं, इस केप्सूल के क्या उपयोग होते हैं, इस केप्सूल के क्या doses होते हैं आदि विषयों पर आज की video में डिस्कशन करने वाले हैं। फ्रेंड, यदि आप मेरे चैनल पर नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें आने वाली knowledge की video देखने के लिए। इस केप्सूल को कंपनी 15 कैप्सूल की स्ट्रिप में बनाती है। 15 कैप्सूल का मूल्य एक सौ पचपन रुपये होता है। इस कैप्सूल को Indochemie health specialities private limited company बनाती है, जो कि एक अच्छी कंपनी होती है। इस कैप्सूल की marketing Alkem laboratories private limited company करती है, जो कि एक Best कंपनी होती है। इस कैप्सूल में निम्न कंटेंट्स मिले हुए होते हैं। Energy कंटेंट्स है, carbohydrate कंटेंट्स है, शुगर कंटेंट्स है, protein कंटेंट्स है, fat कंटेंट्स है, स्टैंडर्ड Fatty acid contains है, trans fatty acid contains है, cholesterol कंटेंट्स है, Omega-3 fatty acid contains है, eicosapentanoic कंटेंट्स है, docosahexaenoic कंटेंट्स है, alpha lipoic acid contains है, विटामिन सी कंटेंट्स है, विटामिन ई कंटेंट्स है, Betacarotene कंटेंट्स है, vitamin B 6 contains है, vitamin B 1 contains है, folic acid contains है, vitamin B 12 contains है, zinc कंटेंट्स है, selenium कंटेंट्स है, chromium कंटेंट्स है। फ्रेंड, इस प्रकार ये मल्टीविटामिन, एंटीऑक्सीडेंट, मिनरल्स, zinc कंटेंट्सों से मिलकर बना Best कैप्सूल है। फ्रेंड, अब इसके क्या उपयोग होते हैं? ताकत बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। Weakness को दूर करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। चेहरे पर निखार लाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। मोटाई बढ़ाने के लिए अर्थात दुबले पतले व्यक्तियों के लिए मोटाई बना बढ़ाने के लिए ये कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। ब्लड को बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। मानसिक तनाव को कम करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। सेहत बनाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। किसी कारणवश वजन घटता है तो वजन बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है, जिससे मोटाई बढ़ने लगती है।
अवसाद की बीमारी अर्थात डिप्रेशन की बीमारी को कम करने के लिए भी इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। आँखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। बांझपन की समस्या है अर्थात बांझपन की समस्या को दूर करने के लिए भी इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। यौवन शक्ति को बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। आंतों की ताकत को बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। आंतों की ताकत बढ़ने से भोजन ठीक प्रकार से पच पाता है। पेचिश के बाद आई कमजोरी को दूर करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। भूख बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। पाचन तंत्र विकार है, जैसे भोजन नहीं पच रहा है, भोजन करने में अरुचि होती है, इनडाइजेशन होता है, इस प्रकार के लक्षण आते हैं तो इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। हार्ट को ताकत देने के लिए या हार्ट की ताकत बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। मुंह के छाले को दूर करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। न्यूरोपैथी एक बीमारी होती है, ये सुन्नपन की बीमारी है, इस बीमारी के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। मूत्र मार्ग के संक्रमण के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। घाव को भरने के लिए अर्थात चोट लगने पर घाव दवाओं से नहीं भर पाता तो इस कैप्सूल का उपयोग करने के बाद घाव भर जाता है, अर्थात घाव को भरने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। ऊतकों को ताकत देने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। ऊतक अर्थात बॉडी के टिश्यू सेल को ताकत देने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। विटामिन ई की कमी को पूरा करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। अर्थराइटिस बीमारी के लिए इस कैप्सूल का उपयोग कर, किया जाता है। फ्रेंड, हड्डियों के सूजन को कम करने के लिए अर्थात बोन Disease के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है, क्योंकि कैल्शियम की मात्रा इस कैप्सूल में मिली हुई होती है। एनीमिया की बीमारी को के treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। भूलने की बीमारी है तो उस समय इस कैप्सूल का आप उपयोग कर सकते हैं। रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। नसों को ताकत देने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है तो बेरी बेरी रोग के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। बॉडी के विकास के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। बॉडी की ग्रोथ शक्ति को बढ़ाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। फ्रेंड, ये मल्टीविटामिन कैप्सूल है, Best कैप्सूल होता है। एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, मल्टीविटामिन गुण पाए जाते हैं, मल्टी मिनरल्स गुण पाए जाते हैं। फ्रेंड, इस प्रकार इस कैप्सूल के Best उपयोग होते हैं।
फ्रेंड, इस कैप्सूल के क्या डोज होते हैं या इस कैप्सूल को किस प्रकार से उपयोग में लाया जाता है? फ्रेंड, इस कैप्सूल को अपने डॉक्टर की सलाह पर दिन में एक बार उपयोग किया जाता है। इस प्रकार इसकी, इसके डोज होते हैं। फ्रेंड, इस कैप्सूल के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं, ये कभी कभार दिखाई देते हैं। हाइपर मैग्नेशिया साइड इफ़ेक्ट है, पेट में दर्द होना साइड इफ़ेक्ट है, लूज मोशन लगना साइड इफ़ेक्ट है, दस्त लगना साइड इफ़ेक्ट है, मितली साइड इफ़ेक्ट है, उल्टी साइड इफ़ेक्ट है, एलर्जी साइड इफ़ेक्ट है। फ्रेंड, ये कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो, हो सकते हैं। फ्रेंड, इस प्रकार के साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फ्रेंड, इस कैप्सूल की कुछ सावधानी है। यदि गर्भवती महिला है तो आप इसको डॉक्टर की सलाह पर उपयोग कर सकते हैं। स्तनपान कराने वाली महिला को भी डॉक्टर की सलाह पर इस कैप्सूल का उपयोग करा सकते हैं। एल्कोहल में इस कैप्सूल का उपयोग नहीं कर सकते, अर्थात यदि कोई व्यक्ति भी एल्कोहल पिया है तो इस कैप्सूल का उपयोग ना करे। यदि इस कैप्सूल से एलर्जी है तो इस कैप्सूल का उपयोग ना करें। फ्रेंड, इस प्रकार की कुछ सावधानी होती है। यदि इस दौरान आपके कोई कमेंट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखें। आज की video को यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद।